तो हलो फ्रेंज विल्कम बैक टू माय यूट्यूब चैनल तो फ्रेंज आज की इस वीडियों हम लोग बात करने वाले हैं कि आप अपने लैप्टॉप या पीसी में यूंडो टेन हो या अलेवन हो आप उसमें अगर चाहते हैं यहां पर आप लोग देख सकते हैं यहां पर कि मेरे अभी टाइम सेटिंग है यह अभी फिलाद मेरे 24 घंटा वाला भी टाइम सेटिंग है अगर इसको हम चाहें कि अभी 12 घंटा वाला टाइम सेटिंग करने के लिए तो वह हम कैसे करेंगे तो आज कि इस वीडियों हम आप लोग को पुड़ा कंप्लीट स्टेप वाला है वीडियो का आप लोग मत कीजेगा वरना आप लोग को समझ में नहीं आएगा तो चलिए हम वीडियो के स्टार्ट करके आपको पुड़ा कंप्लीट स्टेप बाइस टिखा देता हूं तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग से छोटी सी रिक्वेस्ट है अगर आप मेरे चैनल पे नए नए आये हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले ताकि आने वाला वीडियो का नोटिक्वेकरेशन आप पक सबसे पहले पहुंचे हैं तो हलो फ्रेंज में हुई दिलीप तो आप लोग देख रहे हैं तो आप लोग का बहुत-बहुत स्वागत है टेक्निकल दिलीप यूट्यूब चैनल में तो इसलिए हम वीडियो के स्टार्ट करके आपको पुड़ा कम्प्लीट स्टेप बाइस्टेप दिखा देता हूँ तो फ्रेंज यहां पे 24 घंटा वाला टैम को 12 घंटा वाला टैम में सेट करने के लिए आपको सबसे पहले यहां पे एक सर्च बार में आपको जाना है और सर्च बार में जाने के बाद आपको यहां पे सेटिंग वाला उप्शन पे आपको जाना है और सेटिंग वाला उप लेशन कर लेना होगा सेटंग को आप चीजेगा इसके बाद के सामने में यहां पर एक उप्शन आपको दिखाया देदेगा टामेश लैंगवेज अधे टामेशली क्लिक कर देना होगा टाम्हेश लैंगवेज वाला उप्शन पर आप को क्लिक कर देना होगा उस पर आप जैसे ही क्लिक किजेगा उसके बाद आपके सामने में नया इंटरफेस खुल करके आजाएगा कुछ बाला ऑप्षन पर आप जैसे क्लिक किजेगा उसके बाद आपको सिंपली यहां पर चाय वह बाड़ा घंटा में कणभर्ट हो जाएगा उसलिए मैं आपको दिखा भी देता हूं जैसे मिना पर एम बाला ओप्शन पर क्लिक करूंगा तो आप लोग यहां पर देख सकते हैं जो यह मेरा जो अभी 24 घंटा वाला टाइम सेट अप था यह मेरा फिलाल में अभी 12 घंटा वाला टाइम सेट अप हो चुका है तो फ्रेंज इस तरह सम अपने विंडो 11 में 24 घंटा वाला टा सब्सक्राइब कर सकते हैं तो फिलाल के लिए अतना है फ्रेंज फिन मिलता लिए एक नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जाहिन जय भारत